असलाम उलेकुम दिया स्टूरेंट्स इंटरनेशनल रिलेशन्स के आउट्लाइंज को हम डिसक्स करें हैं पेपर 2 में और आज की वीडियो में हम स्टूरी करेंगे डिसक्स करेंगे कोल्ड वार को So the colonization in Asia and Africa and then rise of United States Soviet Union and era of The Cold War 1947 to 1991 was a period of intense political and ideological ideological rivalry between superpowers the United States and Soviet Union So this rivalry shaped the global affairs fire आफ्रीके विथन शवाया। नाइ शवाल भी ऐसे का उन आपटारु हो एक। एक लाइब का जाडर कुलीया। जाडर सुपर पावल जर्मेरिका और सुवयत विजासी विद नज्राटी का राविलेटी वीजाती तरू है। दूरान आलमी अमूर को पिश्कीर देते ही और इस दूर के अंदर अशिया में और अफरीका में नौबाजाद का खात्म भी देखने में आया अपके नई अजाद और यासे इंसामराजी हुट्रान के वर्सों के बाद भी अबरें और तो पाकिस्तान के लिए पास्परेंट क देकलोनिजेशन के लिए और देकलोनिजेशन के खात्मा भी देखेंगे तो डेकलोनिजेशन जिया इस अमल को वेते हैं जिसके जरी एशिया अफरीका और दुनिया के डिगर हिस्ट में यूर्पी ताकत के जिरे तसलिक लाकों ने दूसरी जंग अजीम के बाद आजाद ह की और ये बीसे सदी के सबसे एम स्यासी तहरीकों में से भी एक थी और जिसे कौम परस्थी की तहरीकों और यूर्पी सल्कनद्जों की कमजोरी ने जनम दिया अब काजिस के हैं डी कलोनिजेशन की इंपेक्ट आफ दे वर्ड वार्स रेकिन यूर्पीन पावर्स लाइक और फ्रांस में की इड हार्ड वार्ड वार्ड वार्स तो दूसरी अलमी जंग का जो असर था जंग ने बरतानिया और फरांस जैसे यूर्पी ताफ्टों को कमजोर काज दिया जिससे उनके लिए अपनी नह अबादियात पर कंट्रोल रखना भी मुश्किल हो गया देन न थांस लिए नहाँ नहीं नहोंने खुद हुकमरानी के लिए टहरिए इंहित दाइप की थी सुपरफ़र इंपर्वर इंपोंस तब तो इसपास्वेटा इंपर्ट दीकलोनाजसेशंस तो इस प्रमोटीछ पर्मोर्टिचम निएशन एशन एपाट इस देमोग जोलिएट क और मुतले वजुहात की बिनांग के ओपर उन्हें ने इसको स्पोर्ट किया अमरीका ने जमूरी नज़ियात के तहट खुद इरादित को परमोट किया जबके सुवेट इजियन नोबा जाती जर्द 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 की हमायत करके मेकने कुमिनिजम खेलानी की कोशिश की अब डी कोलिनिजेशन का इंपेक्ट किया रहा इंटरनेशनल इलेशन्स के ओपर एशिया और अफरीका में नई अजाद होने वाले रियास्ते अफसर थादर जांग की राज़ियरी में उलज गए विद इजुनाइटिज सेट और सुवेटी जुनान गंपेटिंग जवाद लाल नहरू आफ हिंडिया इंडिया इंडोनेशिया वार की लीडर्स आफ इस मोमें तो बहुत एशिया अफरीके मौलेक ने जो घर वो बस्ता तहरीक एथी इस में इफ्टार की ताकि साथ जग में किसी एक परीक की तरफ़दारी से बचा जा सके और जवाद लाल 3. खलक सबूस पाइस्टान निवैर्स बस्ताइमा निवैर्स की 1. काइश्ण पार ईंडिया की अजा सभी पाकिस्तान नाल न nagओ 그것 ने नाल नाल आफ सेंडिया स्टाव इस ने उन्डाने अख सब्रु अड़ल्सेय लाद लिए रावाटending जोनिंद फ्रेस्ट ब्लोक फ्लाइंस लाइसिंट एक नहीं अज़ाश्य घरडी के लिए पाकिस्ता ने साथ जासत में मगरभी ब्लोक में शमूल एक्टार की और मौधात जैसे सेनेटों और सीटों के जरी अमरीका के साथ इतार के दोड़ाइब्टा के दूपार्द हासल की जैसे के देन राइज आफ दे जुनाइटिन नेशन एंड सोवेट जूनियन इमर्जिंस आफ इस सूपर पावर दूर से ही आलमी जंग के बाद अमरीका और सोवेट जूनियन दुनिया के दो गालब दो डूमिनिस नागते हैं बनका उबने जिनका सियासी मौशी निजाम बि जोड़ा देता था धिन ग्लोबल इडेलोजीकल कंफिक्स अब अबने जुनियाट के दोर पर जो नजर्याट के तासादम जबूरियत का मुकाबला को मिनिसम से था सर्मायदारी का मुकाबला सोशलिज्म जे साथ था तो दोनों सूपर पावर ने पोजी ताहाद इक्तिसा इमतार जिसासी मताखला जिसके जरीए दुनिया भर में अपना इंफ्रोंस बहाने की कोशिश की नियुक्लिर आम द्रेस तो यह जो राइविलरी थी एक खतरनात जोरी हत्यारों की दोर का सबब भी बनी जिसमें अमरीका और सोवेट जूनियन दोनों ने जो है इनोंने इसर नियुक्त सब्सक्राव पाकिस्ता जोरी कि धरीप्सक्राइड पाकिसान और सोवेट जिसमेर्श नियुक्त करद ले जूस बेएविलर। के लिए जो इसकी हमियत है पाकिस्तान ने साधर जंग के दूरान अमेरिका की हमाइड हासल की और फोजिक तरसादी इम्दाद भी पाकिस्तान को मिश्यरी पाकिस्तान ने इसलिहासे भी फाइदा उठा तरह हासल पर 1979 में सोबेट जूनियन के अवगानिस्तान पर हमले के तो तो फिर देखेंगे एरा आफ उठाइड बाय पिलरीटि नाइटिज़ नाइटिफ इसलिटू बाय पिलरेटी क्या होता है बाय पिलरेटी से मेराद दूनिया की दो मुखालव भ्लॉक में तफ्दीम है अमरीका की कियादत में मगरिभी ब्लॉक और सोवेट जूनिन की मेश्र की ब्लॉक. जो बड़ा बोहरान था जहां सोब्यारी तिजुने ने मगरी भोहरान का भास रख जिए जिसके जवाब में अमरीका ने बर्लिन हवाई पूल को भी अर्गनाईज किया था तो कॉरियन जंग जो थी 1950-1953 तक थी और एक भाहरास जनाज़ा था जितमें अमरीका की क्यादत में अकवाम मुहताईदा की अफवाच और सोवेत जुनिन की जो हमायत अजाफता शुमाली कॉरिया था वो अमने सामने आय और जो आफर कालफोजी तातल के ओपर वो खतम हो ग क्युबा मिजाल बहरान हुआ उनी तो अमरीका ने क्यूबा में सोवेत मिजाल की मजूद्गी का इनकिशाफ किया और बहरी इनाकबंदी भी इंप्लिमेंट कर दी तो दुनिया जोहरी जंग के करीब आगए और आखर का एक मुजाक्राथी मुएदे के पिर बहरान जह हो इननन टुनिया और गुदे आखर के से अच्छी तो एंपा किस तन अमरीका के साथ किया सोवेथी दालोकात दान किया सोवेथी या क्मेरे खद्रेंग के लिए मगरी पॉजी इताहादू जैसे लिए तो आूझकिशाल किया सैंट एंश का प्रफे ऐन्री alien गै मकरी तो जो डेटेंट साद जांक के दुना नांटीन स्यूसित नांटीन सेवंटी इसकी धाई में तनाव में कमी हो और अमरीका और सुवेटी जूनियन के दर्मयान तालोकात में जो है ये बहतरी का दूर इसको कहा जाता है इस दोर को जो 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 ही तनाज़ा था उसके खत्रे को काम करने पिर तफारतकारी के जिए तालोकात को बहतर बनाने की को से इसको इंगेज किया गया गया ये पीचिस अफ अड़ेट अर्म आम्स कंट्रोल एग्रिमेंट थियारों पर कंट्रोल के जो हम खशुसियात हैं अमरीका और सुवेट जूनियन ने कई हत्यारों के ओपर कंट्रोल के मुएदे की है जिन में जो है वो स्ट्रेजडिक आम सा लिमिटेशन स्टास शामिया है जो हरी हत्यारों की तदाद को महदूत किया जा सके तो डिप्लोमेटिक इंगेजमेंट बहुत सुपर पावर्स दोनों सुपर पावर्स ने सुफाती तलोपात को बढ़ाया और ये प्रेजिडेंट थे रिचर्ड नेक्सन 1972 में तो उन्होंने अमरीका के सदर ने चीन के द पाकिस्तान के लिए इसके क्या हमयत है पाकिस्तान 1971 की पाक भारत जो जो जंग थी इसी दोर में होई थी जिसके लिफिजिमेंं बंगलादेश का क्या क्याम आइक्वादिक ने की कोशिश की जबके सुवेत जुने ने भारत के हमयत की थी दिन रिवावल अफद ल कोल्ड 1979 to 1985 अब जो है साद जंग की जनी के बहाली हुई और डेटन का खात्म हुआ 1970 की दहाई के आखर में साद जंग के तनाओं में जो है वो अजाफा हुआ और जो बुनारी तोर पर 1979 में अफ़ानिस्तान के उपर सोवेट जूनिन के हमले के बाइस हुआ था और इस वाकिया ने नसाद जंग की बहाली का अगास किया अब इसके अंदर जो की इवेंट्स है सोवेट इन्वेजन अफ़ानिस्तान है और रेजिन कोलड वार पालिशीज़ सोवेट जूनिन इन्वेजन लेड़ तो अस्ट्रोंग रिस्पोंस हुआ तो अफास सोवेट जूनिन नेहायाथ किया सोवेट जूनिन की सब्स enfants के वाएंजनू का क्या थमक्राइन। सब्सक्राइब आसन धर जज़ρι जना में के योथे थिशास थी असल ने मर्कज धेदा किया और रेगन की साथ जंकी जो पलिसियां थी अमरिका के सद्धर रॉनाल्ड और रेगन ने साथ जंक के त्राव में अधाफा किया इसके साथ साथ, military spending के फोजी अकराजा आधे उसको बढ़ाया, उनके अधाफा किया और स्रेजिडिक डिफेंस इनिशेटिव एस डी आई का गाज किया और सोवेट जो है उन्होंने कहा कि यह इवल अंपार है जिन इसको शेटानी सल्टनत कहा तौकर का नइब दखेंस नम сразу ऑख हम भी आउन ऑफन न खेर अनिया लेजड एस ऐव एसली आई कोषिष एक हम यह इन का अबिंक और ररीका किया के अटनी सुट्राइब करते नंचा में लिफय्aja कारें के लिफिक काबल करते थायन कोशिचित नम्त्तर된 राध्नstoryस खेंस अन प्राइस्ट और प्राइस्ट की पोजी एक पसादी इव दाग बिली थी और में पकिस्टान में प्रीयद पसंग बुपते वो भी उबरेती इसकी हित्वे में तो वील मुदत दी जी जीनिक अस्राइ भूए तो दी ओडल वार बात्थ ऑर इंटीर्ट की जीनिक प्राइस्ट और शूवाला एंट ऌनवस्ट ऑपते लाईंग जीनिकारत रहे को गूए इस यूर अफरीका की नोबाद याजाज रियास ने अक्सर इस डायवलिरी में भसी रही जबके पाकिस्तान जीसे मौलिक इस यूर नामा था उसकी ओपर काफी जो है गहरे असरात मरतब की तो अडरस्टेंग ने स्पिरेट इस वाइट इस वाइट पाकिस्तान को मतासिर कर रही है तो इन टापिस के रिगारिंग को भी क्वेस्टन हो तो आप कमेंट सेक्शन आप पूछ सकते हैं थैंक्यू फार वाचिंग वर वीडियो जी लाइक वर वीडियो जें लाइक शेयर और सब्सक्राइब वाच आना